Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 13 January 2021। तो आइए देख लेते हैं ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। हमारा पहला आर्टिकल सुल्तानपुर नेशनल पार्क के बारे में है। अभी हाल ही में बर्ड फ्लू के कंफर्म्ड केसेस के बाद जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उन्होंने विजिलेंस स्टार्ट कर दिया है सुल्तानपुर नेशनल पार्क में भी, ताकि वहां पर बर्ड फ्लू के केसेस बढ़ने ना पाएं। ये नेशनल पार्क हरियाणा के गुड़गांव डिस्ट्रिक्ट में है। अब यहाँ पर कुछ बातें हम सुल्तानपुर नेशनल पार्क के बारे में भी कर लेते हैं। गुड़गांव का नाम बदलकर ऑफिशियली गुरुग्राम रखा जा चुका है। बर्ड वॉचर्स के लिए सुल्तानपुर नेशनल पार्क एक बर्ड पैराडाइज है। वहाँ पर कई प्रकार की फेमस माइग्रेटरी बर्ड्स देखने को मिल जाएंगी। At the same time resident birds भी मिलेंगी जो वहाँ हमेशा रहती हैं। माइग्रेटरी बर्ड्स इस पार्क में सितंबर के आसपास आने लग जाती हैं और मार्च अप्रैल तक यहाँ पर बनी रहती हैं। इस नेशनल पार्क को 1991 में नेशनल पार्क के तौर पर डिक्लेयर किया गया था। यहाँ पर आपको ब्लैक बक, नीलगाय, हॉग डियर, सांभर, लेपर्ड इस प्रकार के मैमल्स मिल जाएंगे। बर्ड्स की बात करें तो Siberian cranes, greater flamingos and demoiselle crane, ये सभी आपको यहाँ पर मिलेंगे। हरियाणा में कालेसर नेशनल पार्क भी है जो कि आपको यमुना नगर, यमुनानगर डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा। तो ये तो बात सुल्तानपुर नेशनल पार्क के बारे में। हमारा अगला आर्टिकल सी विजिल 21 के बारे में है। सी का मतलब समंदर और विजिल का मतलब विजिलेंस यानी कि देखरेख करना। देखिए, हमारा जो कोस्टल रीजन है वो सिक्योर्ड रहे। 2008 में जो मुंबई में अटैक किया गया था वो समंदर के रास्ते से ही किया गया था, इसीलिए जो कोस्टल लाइन है उसको लेकर अभी हम काफ़ी कंसर्न रहते हैं और उसकी देखरेख अच्छे से होती है। तो कोस्टल डिफेंस एक्सरसाइज है जो कि 2 साल में एक बार होती है, उसका सेकेंड एडिशन अभी स्टार्ट किया गया जिसका नाम सी विजिल 21 रखा गया। 7516 किलोमीटर की जो कोस्ट लाइन है उसके आसपास का जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है उस पूरे एरिया को इस एक्सरसाइज में कवर किया जाता है। इंडियन नेवी के साथ साथ 13 और जो कोस्टल स्टेट्स हैं, यूनियन टेरिटरीज हैं, फिशिंग एंड कोस्टल कम्युनिटीज़ हैं और जो अदर मैरीटाइम स्टेक होल्डर्स हैं वो सभी इसमें पार्टिसिपेट करते हैं ताकि कोऑर्डिनेशन स्टैब्लिश कर सकें। इसे कंडक्ट और फैसिलिटेट किया जाता है ministry of defence, home affairs, shipping, petroleum and natural gas, fisheries, custom, state government और बाकी की जो अन्य एजेंसीज हैं सेंट्रल स्टेट की वो भी इसमें इन्वॉल्व रहती हैं। मतलब कई सारी एंटिटीज मिलकर इस पूरी एक्सरसाइज को कंडक्ट करती हैं। ऑब्जेक्टिव यही है कि लार्जर पर्पस हमें सर्व करना है, समंदर के रास्ते होने वाले किसी भी सिक्योरिटी थ्रेट के लिए खुद को तैयार रखना है।
अपना रियलिस्टिक असेसमेंट करना है कि हम कितने बेहतर हैं, हमारी क्या कमजोरियाँ हैं और क्या स्ट्रेंथ हैं अपनी कोस्टल लाइन को सिक्योर करने को लेकर। छब्बीस बटा ग्यारह का जो अटैक हुआ था वो सी रूट से हुआ था, उसके बाद से हम ज़्यादा मुस्तैद हैं। ये जो एक्सरसाइज है ये एक्चुअली में एक तैयारी होती है ट्रॉपेक्स के लिए। TROPEX theatre level readiness operational exercise, जो कि इंडियन नेवी हर दो साल में एक बार करती है। जो ट्रॉपेक्स है और सी विजिल, ये दोनों मिलकर हमारा जो मैरीटाइम सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं उनको लेकर India की सिक्योरिटी को चेक करते हैं और उसके लिए खुद को और बेहतर तरीके से तैयार करते हैं, पीस टाइम के लिए भी और कॉन्फ्लिक्ट के समय के लिए भी। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो रिकॉइलिंग ब्लैक होल के बारे में है। देखिए अभी हाल ही में एक ब्लैक होल, देखिए थोड़ा फंडामेंटल समझ लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले तो ब्लैक होल क्या होता है। ब्लैक होल एक ऐसा रीजन होता है स्पेस में जिसका ग्रेविटेशन बहुत ज़्यादा होता है। वो हर चीज़ को अपनी ओर अट्रैक्ट कर सकता है, इवन लाइट भी उससे पास होकर नहीं गुजर पाती। Black hole usually dying star, जब एक तारा मर रहा होता है तो उस समय बन जाता है, एक ऐसा फिनोमेना है। ब्लैक होल का वो पॉइंट जहाँ पर पहुँचने के बाद कोई भी ऑब्जेक्ट ब्लैक होल में चला ही जाता है, वापस नहीं लौट सकता, उस लाइन को इवेंट हॉरिजन कहा जाता है और उसको क्रॉस करने के बाद कोई भी ऑब्जेक्ट ब्लैक होल में हमेशा के लिए समा जाता है। लाइट भी स्केप नहीं कर सकती, इसका मतलब साफ है कि ब्लैक होल को देखा नहीं जा सकता। तो फिर हम ब्लैक होल को देखते कैसे हैं? ब्लैक होल जब किसी भी ऑब्जेक्ट को या लाइट को अपनी ओर खींच रहा होता है तो उसके चारों ओर लाइट का एक सर्कल दिखता है। वो लाइट जो इवेंट हॉरिजन के नजदीक पहुँच रही होती है, उसके बेसिस पे हम आइडिया लगा लेते हैं कि इसके अंदर का जो हिस्सा है ये ब्लैक होल है और ये इवेंट हॉरिजन की लोकेशन है जहाँ पर ये लाइट जाने के बाद गायब हो जाती है। 2019 में नासा ने for the first time black hole की एक फोटोग्राफ को क्लिक किया था अपने इवेंट हॉरिजन टेलीस्कोप की मदद से। काफी ज्यादा इसे अप्रिसिएट भी किया गया था। अब सामान्य सी अंडरस्टैंडिंग ये है कि आपको हर गैलेक्सी में एक सेंटर में ब्लैक होल मिलेगा। हमारी जो गैलेक्सी है उसका नाम मिल्की वे है। गैलेक्सी एक्चुअली में स्टार्स एंड प्लैनेट्स का एक क्लस्टर होता है जो ग्रेविटेशनल फोर्स से आपस में बंधा होता है। ऐसी अनगिनत गैलेक्सीज हमारे यूनिवर्स में हैं। ऑब्जर्वेशन से ये पता चलता है कि हर गैलेक्सी के सेंटर में एक ब्लैक होल जरूर होता है। लेकिन अभी हाल ही में हमें एक गैलेक्सी दिखी जिसका नाम एबल 2261 है। इस गैलेक्सी के सेंटर में हमें ब्लैक होल नहीं दिखा। ये गैलेक्सी 2.7 बिलियन लाइट ईयर्स की दूरी पर है हमारे प्लेनेट से। हमें उसके सेंटर में अभी तक कोई भी ब्लैक होल नहीं दिखा है, हम उसे नहीं देख पाए हैं।
तो ऐसा क्यों है कि इस गैलेक्सी के सेंटर में ब्लैक होल नहीं है? मे भी हो, हमें दिखा ना हो। अब देखिए, हमारी गैलेक्सी के सेंटर में जो मिल्की वे है, हमारी जो गैलेक्सी का नाम है, उसमें जो एक ब्लैक होल है उसका नाम सजिटेरियस ए है। और ये सजिटेरियस ए हमारी अर्थ से 26,000 लाइट ईयर्स की दूरी पर है। अगर आप लाइट की स्पीड से ट्रेवल करें, जो कि अभी पॉसिबल नहीं है, तो आप 26,000 सालों में इस ब्लैक होल तक पहुँच जाएँगे। मुद्दे की बात यह है कि आप वहाँ जाएँगे क्यों? जाने के बाद वो ब्लैक होल आपको खा जाएगा, तो कोई मतलब नहीं है। बट डिस्टेंस का अंदाजा होना चाहिए कि 26,000 साल आपको लगेंगे अगर आप लाइट की स्पीड से ट्रेवल करें तब सजिटेरियस ए तक जाने में। 1999 और 2004 में जो डेटा गैदर किया गया था एबल गैलेक्सी के बारे में, उसी को एनालाइज करके हमने आइडिया लगाया कि ब्लैक होल वहां सेंटर में नहीं है। अब कई सारे कारणों पर चर्चा हो रही है कि ऐसा क्यों है। देखिए, दो सिंपल सी पॉसिबिलिटीज तो ये बनती हैं। पहली तो सिंपल सी पॉसिबिलिटी ये है कि ब्लैक होल हो ही ना, और जो हमारी अंडरस्टैंडिंग है कि हर गैलेक्सी के सेंटर में ब्लैक होल होता है, ऐसा ना हो। एक तो ये संभावना हो सकती है। दूसरी संभावना ये हो सकती है कि हम ब्लैक होल को देख तो पाते नहीं हैं, जब वो लाइट को सोखता है तो इवेंट हॉरिजन के आसपास जो चमक दिखती है उसी से हमें आइडिया लगता है कि ब्लैक होल यहां पर है। हो सकता है कि लाइट को एब्जॉर्ब करने की जो उसकी स्पीड है वो इतनी ज्यादा कम है कि हम उसे डिटेक्ट ही नहीं कर पा रहे हैं, इस वजह से ये हमें ब्लैक होल नहीं दिख रहा है। ये दूसरी संभावना बनती है। एक तो हो ही ना, दूसरा चूंकि ब्लैक होल दिखता नहीं है, उसके इवेंट हॉरिजन के आसपास जो लाइट्स होती हैं उसके बेसिस पे हम अंदाजा लगाते हैं, तो वो इतना कम हो कि डिटेक्टेबल ना हो, इसलिए हमें दिख नहीं रहा है, बट है। अब यहां पर एक तीसरी संभावना है जो काफी ज्यादा बनती है, इसे ही कहा जा रहा है रिकॉइलिंग ब्लैक होल। कई बार ऐसा होता है कि दो ब्लैक होल्स आपस में टकरा जाते हैं, हमें ऐसा लगता है यूनिवर्स खाली है, वो खाली नहीं है, वो ब्लैक मैटर से भरा हुआ है। तो जब दो ब्लैक होल्स आपस में टकराते हैं तो इस ब्लैक मैटर में रिपल्स क्रिएट होते हैं, लहरें ग्रेविटेशनल वेव्स के फॉर्म में। चूंकि ब्लैक होल्स बहुत ज्यादा एनर्जी रिलीज करते हैं तो इन रिपल्स की जो स्पीड होती है वो लाइट ईयर्स ट्रेवल कर लेती है, काफी स्पीड से चलते हैं, मतलब बहुत कम समय में ये कई लाइट ईयर्स ट्रेवल कर लेते हैं, काफी अच्छी स्पीड से ये ट्रेवल करते हैं। अब इस रिपल की वजह से जो फ्लक्चुएशन क्रिएट होता है, उस फ्लक्चुएशन की वजह से कई बार जो ब्लैक होल होता है वो सेंटर से फ्लक्चुएट करके थोड़ा सा किनारे हो जाता है। थोड़ा सा किनारे होने का मतलब है millions of light light years away, मतलब वो ब्लैक होल जिसे बीच में रहना था किसी भी गैलेक्सी के, वो दो ब्लैक होल्स के टकराने के बाद जो रिपल्स क्रिएट हुए उसके झटके से सेंटर से हटके किनारे हो जाता है। इस प्रकार के ब्लैक होल को रिकॉइलिंग ब्लैक होल कहा जाता है। संभावना यह है कि इस जो गैलेक्सी है इसके सेंटर में जो ब्लैक होल है वो इसी प्रकार से कहीं किनारे हट गया है, जो हमें दिखाई नहीं पड़ रहा, पड़ रहा है सेंटर में, हमें उसे आसपास कहीं आइडेंटिफाई करने की कोशिश करनी होगी, हो सकता है वो दिख जाए। उसी चीज को देखिए यहां पर एक्सप्लेन किया गया है कि वो कैसे रिकॉइल होते हैं, और इससे जो एक single super massive black hole centre में होना चाहिए वो नहीं होता, क्योंकि वो फ्लक्चुएट कर जाता है, कर जाता है किनारे।
और ये जो बाइनरी ब्लैक होल्स होते हैं ये स्पीड की वजह से अलग-अलग हो जाते हैं और जो ग्लोबुलर क्लस्टर हमें बीच में दिखना चाहिए वो हमें नहीं दिखता। तो इसी चीज को यहाँ पर थ्योरेटिकली लिखा गया है और हमने उसे आसान भाषा में समझ लिया कि जो ग्रेविटेशनल वेव्स क्रिएट होती हैं वो किस प्रकार की असिमेट्री क्रिएट करके ब्लैक होल को फ्लक्चुएट कर देती हैं। ठीक है, तो आपने समझ लिया कि रिकॉइलिंग ब्लैक होल्स क्या होते हैं और ब्लैक होल क्या होता है ये तो हमने पहले ही समझ लिया। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो यूफ्रेंटा सिरुवानी के बारे में है। ये फ्रूट फ्लाई की एक नई स्पीसी है जिसे अभी हमने तमिलनाडु के कोयम्बटूर डिस्ट्रिक्ट में खोजा है। सिरुवानी एक इकोलॉजिकल हॉटस्पॉट है वेस्टर्न घाट का, उसी के नाम पे इस फ्रूट फ्लाई का हमने नाम रख दिया। इकोलॉजिकल हॉटस्पॉट कोई भी ऐसा एरिया होता है जहां पर बायोडाइवर्सिटी बहुत रिच हो, आउटस्टैंडिंग हो, बायोलॉजिकल वैल्यू बहुत ज्यादा हो, उसे बायोलॉजिकल इकोलॉजिकल हॉटस्पॉट कहा जाता है। तो सिरुवानी नाम है एक हॉटस्पॉट का, उसी के नाम पर इस फ्रूट फ्लाई का नाम रखा है। ये यूफ्रांटा सिरुवानी टेफ्राइडी जो फैमिली होती है फ्रूट फ्लाइज की, उससे बिलोंग करता है। 104 प्रजातियां अभी तक हमारी जानकारी में हैं, जिनमें से 14 भारत में पाई जाती हैं और उस लिस्ट में अब एक नाम और जुड़ गया है इस यूफ्रांटा सिरुवानी का। फीचर्स की बात करें तो आपको इसके पंखों में वी शेप्ड ब्लैक बैंड दिखेगा। इस प्रकार का देखिए, ये V shaped shaped black band आपको दिख रहा होगा, ब्लैक एंड व्हाइट बैंड, ये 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 वी शेप्ड है। ठीक है, अब यहां पर आपको एक पट्टी मिलेगी गले के पास में जो गले तक जुड़ती रहती है। ये जो फ्रूट फ्लाइज होती हैं ये फलों पर अपने अंडे देती हैं और जो फल की लुगदी होती है पल्प, उसका लार्वा उसी पर फीड भी करता है। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर सिस्टम के बारे में है। हाल ही में आरबीआई ने ये कहा या इंट्रोड्यूस किया legal entity identifier system, LAI system, 50 crore के ऊपर के जो भी पेमेंट ट्रांजैक्शंस हैं उनके लिए अब ये जरूरी होगा, चाहे वो एनईएफटी के जरिए हो या आरटीजीएस के जरिए हो। एनईएफटी और आरटीजीएस दोनों को 2005 में इंट्रोड्यूस किया गया था। दोनों में अंतर सिर्फ टाइम का है। एनईएफटी में जब आप पैसे ट्रांसफर करते हैं तो उसमें कुछ समय लगता है ट्रांसफर होने में, क्योंकि वो ट्रांजैक्शंस को पहले बंच बना लेते हैं, उसके बाद इवैल्यूएट करके एक बार में ट्रांसफर करते हैं। जब उनके पास 200-500 ट्रांजैक्शंस इकट्ठा हो जाते हैं तो वो एक बार में उसे क्लियर करते हैं। जबकि आरटीजीएस में ऐसा नहीं होता, ये रियल टाइम है। आप जब ट्रांजैक्शन करेंगे तो तुरंत ही हो जाएगा, लेकिन इसमें आपको बड़े अमाउंट की आवश्यकता पड़ती है। तो आरटीजीएस और एनईएफटी आप समझ गए, दोनों 2005 में आए थे, दोनों ट्रांजैक्शन मेथड है, अंतर केवल टाइम का है। एनईएफटी कुछ समय लेता है, आरटीजीएस तुरंत हो जाता है। अब ऐसे पेमेंट्स अगर आपको 50 करोड़ के ऊपर के करने हैं तो आपके पास लाई यानी कि लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर सिस्टम के तहत लाई नंबर होना चाहिए। जो लाई है वो 20 डिजिट नंबर होता है, जो कि किसी भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को पूरी दुनिया में आइडेंटिफाई करता है कि कौन सी एंटिटी ऐसी है जो ये ट्रांजैक्शन कर रही है। लाई, ये जो 20 डिजिट नंबर है, इसे डेवलप किया गया है International Organisation फॉर स्टैंडर्डाइजेशन के द्वारा। ये किसी भी फाइनेंशियल डेटा सिस्टम की इफिशियंसी को इंप्रूव, इंप्रूव करने के लिए काम करता है और उसे डिटेक्ट भी करता रहता है।
लाई जो है इसे आरबीआई ने इंट्रोड्यूस किया फेज्ड मैनर में India में, जो ओटीसी डेरिवेटिव्स हैं। डेरिवेटिव्स का मतलब होता है कोई पीस ऑफ पेपर जिसकी अपनी कोई वैल्यू ना हो, बल्कि वो किसी अन्य डॉक्यूमेंट से या किसी भी मटेरियल से अपनी वैल्यू डिराइव करता हो। तो जैसे कि आपके पास कुछ पैसे हैं, उसके बदले में आपने किसी को पीस ऑफ पेपर थमा दिया जिस पर आपने उस पैसे का जो आपके पास है उसका अमाउंट लिख दिया, तो वो एक प्रकार का डेरिवेटिव हो गया। तो ओवर द काउंटर डेरिवेटिव्स, जब दो लोग आपस में डेरिवेटिव्स का लेन देन आपस में कर लेते हैं, किसी इमीडिएटर की आवश्यकता नहीं पड़ती, उसे ओवर द काउंटर डेरिवेटिव कहा जाता है। तो यहाँ पर इसके लिए भी लाई नंबर की आवश्यकता होगी, नॉन डेरिवेटिव मार्केट में भी इसकी आवश्यकता होगी, बड़े कॉर्पोरेट बोरोवर्स के लिए भी इसकी आवश्यकता होगी। कुछ समय पहले आरबीआई ने यह भी बोला था कि जिनके पास लाई नंबर नहीं है उनको जो बैंक्स हैं वो लोन ना दें। तो legal entity identifier India limited India में जो लाई लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर नंबर है उसे डिस्ट्रीब्यूट करता है। ये अधिकार उन्हें आरबीआई ने payment and settlement system act 2007 के तहत दिया है। 2008 के फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद यह आवश्यकता महसूस हुई कि ग्लोबल लेवल पे ट्रेंड क्या चल रहा है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस का या फाइनेंशियल एक्टिविटीज का, इसका अंदाजा नहीं लग पाता क्योंकि हर देश अपने अपने तरीके से ये करता है। तो आवश्यकता महसूस हुई कि एक ग्लोबल सिस्टम होना चाहिए जो इस प्रकार के ट्रांजैक्शंस को ट्रैक करे। तो फिर ग्लोबल लेवल पे International Organisation फॉर स्टैंडर्डाइजेशन ने इस लाई नंबर को या लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर सिस्टम को डेवलप किया, जिसकी मदद से वो दुनिया भर के देशों में जो भी एक्टिविटीज हो रही हैं फाइनेंशियल लेवल पे उसे डिटेक्ट करते हैं। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो हेलियोफिजिक्स मिशन के बारे में है। नासा ने अभी हाल ही में दो हेलियोफिजिक्स मिशंस को सन को एक्सप्लोर करने के लिए अप्रूव कर दिया है। देखिए, सूर्य काफी एक्टिव होता है और उसकी जो एक्टिविटी होती है उसमें कई तरीके की सोलर फ्लेयर्स निकलती हैं जो पूरे सोलर सिस्टम में एक्सपेंड होती हैं, और इनका जो एक्सपेंशन होता है सोलर सिस्टम में उसे स्पेस वेदर कहा जाता है। ये स्पेस वेदर सभी प्रकार के प्लैनेट्स को एंड ऑब्जेक्ट्स को प्रभावित करता है, इंक्लूडिंग अर्थ। अर्थ को ये हिट नहीं कर पाता क्योंकि अर्थ का अपना एक मैग्नेटोस्फीयर है, एक मैग्नेटिक फील्ड है जो उससे टकराकर उसे रोक देता है, और उसके रिजल्टेंट हमें नदर्न हेमिस्फीयर में ऑरोरा बोरियालिस और सदर्न हेमिस्फीयर में ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस दिखते हैं, आसमान में चमकती हुई लाइट्स दिखती हैं। अब ये जो सोलर स्पेस वेदर है जो सोलर फ्लेयर से तैयार होता है वो कैसे निकलता है और वो कैसे अर्थ को इंटरेक्ट करता है या बाकी सोलर सिस्टम को प्रभावित करता है, इसकी जानकारी हमें बहुत कम है। अगर हमें इसकी जानकारी होगी तो बाद में अगर हम कोई मिशन भेजेंगे, एस्ट्रोनॉट्स भेजेंगे, रोबोट्स भेजेंगे, तो उनके नुकसान का खतरा कम रहेगा। इसी चीज को समझने के लिए दो मिशन भेजे जा रहे हैं। पहले का नाम है EUVST और दूसरे का नाम है EZIE। पहला है extreme ultraviolet high throughput spectroscopic telescope epsilon mission और दूसरा है इलेक्ट्रोजेट जीमैन इमेजिंग एक्सप्लोरर। ये दोनों के नाम हैं। अगर हम ये फिजिक्स समझ जाएं कि ये सब हो कैसे रहा है तो हमें इन इवेंट्स को प्रेडिक्ट करने में मदद मिलेगी और हमारे जो स्पेस मिशन है वो पहले की तुलना में ज्यादा सुरक्षित हो जाएंगे। जो EUVST है या EUVST एप्सिलॉन मिशन कह लीजिए, ये जाक्सा यानी कि Japan aerospace exploration agency run कर रही है। 2026 में इसे लॉन्च किया जाएगा। ये देखिएगा कि सोलर एटमॉस्फेयर में कैसे जो विंड है वो रिलीज हो रही हैं, सोलर मटेरियल कैसे इरप्ट कर रहा है, उसे हम स्टडी करेंगे और इसका कैसे इन्फ्लुएंस पड़ता है बाकी पूरे सोलर सिस्टम में, उसे भी स्टडी करेंगे। ये कैसे जो मैग्नेटिक एंड प्लाज्मा प्रोसेस है, जो सन का सबसे बाहर का हिस्सा होता है कोरोना, वहां पर हीटिंग कैसे हो रही है, कैसे एनर्जी रिलीज हो रही है, इन सभी चीजों को स्टडी करेगा। जो दूसरा है ई जेड आई ई, इसे 2024 में लॉन्च करेंगे। ये वो इलेक्ट्रिक करंट्स जो अर्थ के एटमॉस्फेयर से आकर टकराती हैं और ऑरोरा क्रिएट करती हैं, उनको स्टडी करेगा। इसमें तीन क्यूब, क्यूबिक सैटेलाइट्स इस्तेमाल किए जाएंगे, जो कि जो ऑरोरा में इलेक्ट्रोजेट्स टकराते हैं, जिसके बाद ये एनर्जी रिलीज होती है, ये उसको बढ़िया तरीके से स्टडी करने का प्रयास करेगा। जब ये हमारा जैसे ये अर्थ है, इसके चारों ओर ये जो मैग्नेटिक फील्ड है, जब टकराती हैं सोलर फ्लेयर्स तो ये दब जाता है, इसमें एक कॉन्ट्रैक्शन होता है। इस चीज को ये स्टडी करने का प्रयास करेंगे, क्योंकि इसकी वजह से कई बार radio communication signals, utility grids, उनके इंटरसेप्ट होने का खतरा रहता है। ठीक है, जो हमारा अगला आर्टिकल है वो खादी प्राकृतिक पेंट के बारे में है। अभी हाल ही में हमारे यूनियन मिनिस्टर फॉर एमएसएमई ने इसे लॉन्च किया। ये काफी बढ़िया एक पेंट है जो कि एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज रखता है, नुकसान नहीं करेगा, इको फ्रेंडली है, टॉक्सिक नहीं है। गाय के गोबर से बनाया जाता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि गाय के गोबर की महक आपको इसमें मिलेगी, ओडोरलेस है, कॉस्ट इफेक्टिव भी है, सस्ता भी है। Khadi and village industries commission ने इसे डेवलप किया है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स ने इसे सर्टिफाई भी कर दिया है। इसमें कोई हैवी मेटल नहीं है, lead, mercury, chromium, arsenic, cadmium, ये सब इसमें नहीं है, मतलब अच्छा है। लोकल मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट करेगा अगर इसका ज़्यादा इस्तेमाल होगा तो, और लोकल लेवल पे एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगा। कुछ स्टेटमेंट हैं, ट्रू एंड फॉल्स बताइए। सुल्तानपुर नेशनल पार्क राजस्थान में है, बर्ड पैराडाइज है बर्ड वॉचर्स के लिए। Sea vigil 21 annual pan India coastal defence exercise है। हेलियोफिजिक्स मिशन ये उस फिजिक्स को समझने के लिए है जिससे solar wind and solar explosions होते हैं। खादी प्राकृतिक paint eco friendly and non toxic है। कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, कौन सा फॉल्स है, बताइए कमेंट बॉक्स में। इस पूरे सेशन की पीडीएफ आपको ओनली आईएएस के टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल मिलेगा, जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। इस सेशन में यहीं पर रुकेंगे। Thank you very much.